नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपेश कुमार। स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel star world channel में। आज हम एक नए फॉर्म के बारे में बात करने वाला हूं जो कि है बिहार पुलिस का, जो कि बिहार पुलिस का बिहार पुलिस में एक नई वैकेंसी आई है, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल से बात करने वाले हैं। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि जो भी चीज़ें मैं आपको बताने जाने वाला हूँ आप इनसे अपडेट हो पाएँ और इस फॉर्म के बारे में आप जान पाएँ। तो चलिए सबसे पहले क्या शुरू करते हैं हम लोग कि इस वैकेंसीज के बारे में आपको डिटेल्स लेनी कहाँ से है, प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कहाँ से करना, नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड आपको करनी है, कहाँ से कैसे अप्लाई करेंगे, इन सब तमाम जानकारी के साथ आपको मैं इस वीडियो को लेकर चलता हूँ। तो सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि इसका वेबसाइट क्या है। सबसे पहले आपको टाइप करना होता है सी एस बी सी। जैसे ही इसको टाइप करते हैं सी एस बी सी, सबसे पहले गूगल पे आप जा करके तो यहाँ पे फर्स्ट लिंक आपका अपीयर होता है C S B C dot B I H dot N I C dot in. C S B C website just यहाँ लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे ही आपको क्लिक करते हैं तो बहुत सारा टैब इस पर उपलब्ध है। आपको यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है central selection board of constable. तो सबसे आपको सबसे लास्ट में जाना है, यहाँ की सबसे लास्ट टैब जो है forest and climate change section, इस पर आपको क्लिक करनी होती है। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपको क्या दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर एक एक दो हज़ार उन्नीस को दो दो नोट यहाँ पर पब्लिश हुआ है चीज़ें। जो फर्स्ट वन आपका नीचे वाला दिखाई दे रहा है कि वह एडवर्टीजमेंट ए डी वी टी है, एडवर्टीजमेंट एक बट्टा एक सौ दो हज़ार उन्नीस है और ऊपर में ऑनलाइन एप्लीकेशन है, इस पर आपको अप्लाई के लिए यहाँ पर इस लिंक पे जाना पड़ता है। सबसे पहले आपको नो-, मैं नोटिफिकेशन के बारे में बताना चाहूँगा। तो जैसे ही इस पर आप क्लिक करते हैं, नीचे वाले पे क्लिक करते हैं तो आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड होता है विद इन सेकेंड, दो चार पाँच सेकंड के अंदर। जस्ट देखिए आपका ये, अ, डाउनलोड होके स्टार्ट हो चुका है। इसके बारे में आपको बात कर रहा हूँ जस्ट केंद्रीय चयन पर-, परिषद सिपाही भर्ती, इसके बारे में कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ जो मेन मेन चीज़ें हैं। वैसे आप चाहे तो इस वीडियो को पॉज करके इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं, नहीं तो मेरे डिस्क्रिप्शन से आप इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो मैं आपको वेबसाइट से डाउनलोड करने का तरीका तो ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो सबसे पहले चलिए क्या जानते हैं इसके बारे में कि यह वैकेंसी कितने पद के लिए है। यहाँ पर देखिए एक नौ सौ दो पद के लिए है, नौ सौ दो पद के लिए यह वैकेंसी है और अंतिम तिथि जस्ट यहाँ पर लिखाया जा रहा है कि इकतीस एक दो हज़ार उन्नीस, यानी कि एक जनवरी को आया है और इकतीस जनवरी तक चलेगा, यानी कंप्लीट मंथ आपका यह वैकेंसी लिया जाएगा। इसका विज्ञापन संख्या यहाँ पर मैं जस्ट बता दूं आपको, विज्ञापन संख्या एक एक बट्टे दो हज़ार उन्नीस है। कौन सा विभाग है तो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग। आपको कि बिहार पुलिस में यह विभाग में यह वैकेंसी है। उसके अलावा इसका जो वेतनमान है बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ का प्लस ग्रेड पे दो हज़ार का। उसके अलावा नौ सौ दो की पद की वैकेंसी है, पहले भी आपको बता चुका हूं मैं। कुछ कुछ और भी चीज़ें हैं इसमें जो कि आपको वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं, नहीं तो इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। अब है इसमें रिक्ति की जो संख्या है वह कैटेगरी वाइज कैसे है, कैटेगरी वाइज यहाँ पर दी गई है, किस कैटेगरी में कितना है। तो सामान्य के लिए चार सौ इक्यावन है, अनुसूचित जाति के लिए 145, अनुसूचित जनजाति के लिए 9, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ बासठ, पिछड़ा वर्ग के लिए 108 और पिछड़े वर्ग की महिला के लिए 27, कुल मिलाकर के 902 पद इसमें हैं। उसके अलावा कट ऑफ की जो यहाँ तक बात आती है वह 1 जनवरी 2019 यानी कि 1 जनवरी 2019 से आपका एज और क्वालिफिकेशन का जो डेट है वह लिया जाएगा। यदि आप 1 जनवरी 2019 तक जो 18 न्यूनतम इसका एज है उसमें नहीं आते हैं, उससे एक भी दिन छूटते हैं तो आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। इसके अलावा यदि आरक्षण की बात करें तो आरक्षण जो बिहार सरकार ने कैटेगरीज वाइज दी है वह तो यहाँ के लोगों को मिलेगा ही, लेकिन यदि कोई भी बंदा बिहार से बाहर का हो, सपोज that UP का, एमपी का, झारखंड, असम वगैरह कहीं का अदर स्टेट का है, तो उनको आरक्षण तो नहीं मिलना है, वह जनरल के सीट पे अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि बिहार में जो जनरल कैटेगरीज के सीट दिए हुए हैं चार सौ इक्यावन, इसमें वो बंदे यहाँ के लिए अप्लाई करेंगे, ना कि इन सब सीट में। इन सब सीट में सिर्फ और सिर्फ बिहार के ही लोगों का यहाँ पर स्थान है, हक है, वो लोग इनका भर पाएंगे। लेकिन यदि बाहरी लोग भरते हैं तो चार सौ इक्यावन में ही जाएंगे, चाहे बिहार के जनरल हो या फिर बिहार से बाहर के किसी और भी कैटेगरी का भी क्यों लोग हो, सब के सब चार सौ इक्यावन की पोस्ट में ही वो लोग अप्लाई करेंगे। उसके अलावा बहुत सारे और भी चीज़ें हैं, उसको आप वीडियो को पॉज करके आप वहां से कंप्लीट पढ़ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। वैसे मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूं। इसके अलावा मैं बात करूं इसके क्वालिफिकेशंस की, क्वालिफिकेशंस यहाँ पे दिया जा चुका है कि किसी विद्यालय और काउंसिल से आप टेन प्लस टू यानी कि इंटर के समकक्ष हो, इंटर हो, इंटर के आसपास की जो भी उसके इक्विवेलेंट डिग्री है वह आपके पास होना चाहिए। उसके अलावा और है इसमें उम्र की बात करें तो उम्र यहाँ पर दिया जा चुका है कि सामान्य पुरुष एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम 18 से अधिकतम 23 साल, 18 से 23 साल पुरुष हो कि महिला हो जनरल के लिए वह है। और यदि पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा यानी कि ओबीसी, बीसी वन, बीसी टू, इन दोनों कैटेगरीज के लिए 18 से 25 साल, 2 साल की छूट मिलती ही है। तो यहाँ के जो भी पुरुष और महिलाएं हैं उसको 2 साल की छूट यानी 25 साल तक भर सकते हैं वह। और अनुसूचित जाति और जनजाति यानी एससी और एसटी के पुरुष महिलाओं के लिए 18 से 28 साल के उम्र तक के आ, लोग उसको भर सकते हैं। इसके अलावा बिहार सरकार में जो भी कार्यरत लोग हैं उसको 5 साल की और छूट दी जाती है यहाँ पर। इसके अलावा कुछ कुछ और है जो कि दिव्यांग है अनारक्षित में और आरक्षित में जो भी उसको 10 साल की छूट यहाँ पर की प्रावधान रखी गई है। इसके अलावा शारीरिक कुछ मापदंड है जो कि कितनी हाइट, कितने चेस्ट वगैरह होना चाहिए, उन सब चीज़ पर हम यदि ध्यान दें यहाँ पर तो शारीरिक मापदंड न्यूनतम ऊंचाई जो कम से कम ऊंचाई वह एस सी एस टी के लिए 160 सेंटीमीटर है और एस सी एस टी के अलावा जनरल और ओबीसी, बीसी वन, बीसी टू जो भी होते हैं उसको एक सेंटीमीटर का हाइट चाहिए। उसके अलावा जो यहाँ पर सीना की बात है, बिना फुलाए 79 सेंटीमीटर, आपको 5 सेंटीमीटर आपको एक्सपेंड करना है, यानी फुलाना है 79 सेंटीमीटर यानी कि एस सी के लिए, और 81 आपको मिल रहा है जनरल और ओबीसी के लिए। और सीना का न्यूनतम फुलाव यहाँ 5 सेंटीमीटर क्लियर लिख चुका है। उसके बाद पैदल चलने की क्षमता के बारे में यहाँ लिखा हुआ है कि 4 घंटे में 25 किलोमीटर आपको चलना है, वो एस सी एस टी हो या फिर चाहे कि अन्य हो, यानी इसमें कोई कमी ज़्यादा नहीं है, इसमें दोनों को इक्वल है। तो पैदल चलने की क्षमता का भी यहाँ पर जांच होना है। और महिलाओं के लिए न्यूनतम ऊंचाई 155 है जो कि एस सी के लिए। एस सी के अलावा जो जनरल ओबीसी है उसमें आपको 107 सेंटीमीटर हाइट चाहिए जो कि फीमेल पर्सन के लिए है। पैदल चलने की क्षमता यहाँ पर लिखा जा चुका है कि 4 घंटे में 14 किलोमीटर ही मात्र दिया गया है, 11 किलोमीटर की इसमें छूट दी गई है महिलाओं के लिए। और दोनों में इक्वल है कि जनरल ओबीसी एस सी कोई भी हो, 4 घंटे में आपको 14 किलोमीटर का सफर तय करना होगा पैदल के रूप में। उसके अलावा चयन, प्रथम चरण जो लिखित परीक्षा है उनके बारे में यहाँ लिखा जा रहा है कि 100 आपका प्रश्न होना है, 2 घंटे का परीक्षा होगा। इन सब चीज़ों के अलावा और जो भी चीज़ है, एक एक क्वेश्चन के लिए आपको 4 अंक का आपको देना है, एक गलती पे आपका 1 नंबर काटा जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे और भी चीज़ें हैं, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग स्पेशली यहाँ लिखा जा चुका है, इस चीज़ को आप देख लेंगे। इसके अलावा जो O M R based examination होनी है, एग्जामिनेशन ऑनलाइन नहीं होना है और एग्जामिनेशन इसका ऑफलाइन होना है। तो और भी जो चीज़ें हैं इसमें, इन चीज़ों को आप इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। यहाँ नहीं तो हम वीडियो को स्क्रॉल कर ही रहे, यहाँ से आप वीडियो को पॉज करके यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। और एक चीज़ आपको जाने वाली बात क्या आ रही है कि पेमेंट, पेमेंट की जो बात है कि फ़ी कितना लगना है, वह अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और अनारक्षित यानी कि जनरल, जनरल और B C one, B C two के लिए 450 रुपया का पेमेंट रखा गया है। और इसके अलावा अनुसूचित जाति और जनजाति यानी कि एस सी और एस टी के अभ्यर्थियों के लिए 112 रुपया का पेमेंट रखा गया है। यदि बिहार से बाहर के कोई भी बंदे हैं तो उनको जनरल में जाएंगे और जनरल में जाने के लिए आपको 450 का पेमेंट करना होता है, चाहे वह बिहार से बाहर के एस सी एस टी हो कि ओबीसी की कोई और भी कैटेगरी क्यों ना हो, उसको 450 का पेमेंट लगना है क्योंकि वह जनरल के लिए अप्लाई करेंगे। और यह जो पेमेंट का मोड है वो नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको डेट बता ही चुका हूं, यहां पर उसका निर्देश दिया जा चुका है कि कहां कहां जाना है और किस पे क्लिक करना है। मैं आपको ऑलरेडी पहले से भी बता चुका भी हूं और जस्ट मैं आपको बता भी दे रहा हूं कि कहां कहां क्या कैसे जाना है, कैसे आपको फॉर्म का लिंक मिलेगा। इसके अलावा जो भी और भी जानकारी है इन सब चीज़ों को आप यहाँ से पढ़ लेंगे। फोटो आपका जेपीजी में लगना है, 200 में, इन सब सब चीज़ों को आप, अब आपको मैं स्पेशली एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस फॉर्म में लगना क्या है। आपको लगना है ईमेल आईडी आपका खुद का होना चाहिए और एक मोबाइल नंबर खुद का होना चाहिए, उस पर कोई फॉर्म ना भरा हो। उसके अलावा फ़ोटो सिग्नेचर आपको टेंथ और ट्वेल्थ का जो सर्टिफिकेट पब्लिशिंग का डेट है वह देना होगा और पासिंग सर्टिफिकेट जो नंबर है, सर्टिफिकेट नंबर वह इस फॉर्म में देना होता है। तो इन सब तमाम चीज़ों के साथ में आप फॉर्म भरवाने कहीं जाए या फॉर्म भरने बैठे, आप अपने साथ में आधार कार्ड और उपयुक्त जो डिटेल्स है आपका कंप्लीट वह ले ले, जो कि आपका एड्रेस प्रूफ है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का हो या पर्सनल ईमेल, मोबाइल नंबर, वो ज़रूरी भी चीज़ें हैं, इन सबको आप साथ में लेकर के फॉर्म भरने के लिए बैठे। इसके अलावा मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि इस फॉर्म का लिंक कहां से मिलेगा। जैसे ही आपको वेबसाइट पे पहुंचते हैं या आपका वेबसाइट से यहां से हम डाउनलोड किए थे इसका नोटिफिकेशन, इसके अलावा जस्ट इसका ऊपर में candidates are required to use this link to link for applying online, इस पर आप क्लिक जैसे ही करते हैं, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ये इस तरह का होम पेज आता है। यहाँ पर क्लियर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ एक एक उन्नीस से आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ है और क्लोजिंग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इकतीस एक 2019 को 12 बजे, यानी कि 12 बजे मिडनाइट रात में यह एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगा। तो इससे पहले ही आपको एप्लीकेशन कर लेनी है। उसके अलावा कह रहा कि उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वह प्रकाशित विज्ञापन को पूर्ण रूप से पढ़े तथा आवेदन करने से पहले अपनी पात्रता को सुनिश्चित करें। क्या है कि जो भी चीज़ें आपको चाहिए इसमें क्वालिफिकेशंस जो भी चीज़ें हैं, हाइट वगैरह, इस चीज़ से आप वाकिफ़ हो जाए तब फॉर्म को भरे, नहीं तो बहुत लोग क्या करते हैं कि इन सब चीज़ को देखते है नहीं और फॉर्म पे स्टार्ट करना, फॉर्म को भरना स्टार्ट कर देते हैं, बाद में उसको लास्ट में छोड़ना पड़ जाता है उस फॉर्म को, या एलिजिबल हो जाते हैं, पेमेंट कट जाता है और वह छट जाते हैं। तो यहाँ से हम लोग रजिस्ट्रेशन सबसे पहले करना करना है, यहाँ पे क्लिक करते हैं, नहीं तो यहाँ से जाके लॉगिन रजिस्टर्ड यूज़र यहाँ पर है लॉगिन जो कि रजिस्टर्ड कर चुके हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे, नहीं तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। हाउ टू अप्लाई का यहाँ पर एक लिंक दिया गया है, यहाँ से कैसे आपको अप्लाई करनी है यहाँ से कंप्लीट जानकारी आपको मिल जाती है खुद से यदि आप करना चाहें तो। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के लिए जैसे ही क्लिक करते हैं आपका फॉर्म खुल जाता है। सेशन ये your current session will expire in thirty minutes, यानी तीस मिनट आपका यह फॉर्म अपने आप बंद हो जाएगा। यदि आप फॉर्म भर भी लिए कंप्लीट तो आपका वह फिर से आपका रीसेट हो जाएगा। तो कंप्लीट जो भी नॉलेज है इसको आप भरिए और आगे बढ़िए। यदि कुछ भी और दिक्कतें होती है इस फॉर्म से संबंधित आप उसे कमेंट करें, मैं आपको कंप्लीट फॉर्म का भरने का प्रोसेस कैसे कैसे कहाँ क्या डिटेल्स यूज़ करना है डालना है वैसा आपको नोटिफिकेशन बना करके मैं आपको पब्लिश करूंगा ताकि उससे आपको मदद मिल पाए। तो धन्यवाद दोस्तों, यह था मेरा आज का वीडियो। आशा करता हूं कि ये बहुत अच्छी आपको लगी होगी। यदि लगी है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।